गोधरा कांड के बाद पूरे gujarat में दंगे भड़क उठे। gujarat के अलग अलग जगहों पे ऐसी घटना हुई कि जिसके बारे में सोचकर अभी भी रूह कांप उठती है। ऐसी एक घटना बनी अहमदाबाद के गुलबर्ग सोसाइटी में। इस वक्त हम गुलबर्ग सोसाइटी में मौजूद है और यहाँ का अभी का आप मंजर देखिए, पूरा का पूरा ये जो सोसाइटी है अब खंडर बन चुका है। ये जो कांग्रेस के एमपी थे एहसान जाफरी, ये उनका घर है। यहीं पर जो सारे सोसाइटी के लोग थे उन्होंने पनाह ली थी। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि गुलबर्ग सोसाइटी में 70 से ज़्यादा लोगों की जान चली गई थी। अब gujarat में चुनाव है और चुनाव की अगर जो बात करूं तो इस पूरे गुलबर्ग सोसाइटी के जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट विटनेस थे, जो उस वक्त यहाँ पर मौजूद थे, एहसान जाफरी के साथ मौजूद थे, वो इस वक्त हमारे साथ मौजूद है और वो इस बार gujarat चुनाव में लड़ रहे हैं। इम्तियाज पठान हमारे साथ मौजूद है। इम्तियाज जी, अभी भी यादें ताज़ा होगी कि किस तरीके का मंजर आपने देखा?
काफ़ी यादें ताज़ा हो जाती। जब जब हम यहाँ पर आते तो वो बचपन की यादें, फिर उस जहाँ पर हम बड़े हुए, मैं यहीं पर बड़ा हुआ हूँ। काफ़ी यानी वो यादें इतनी जुड़ी हुई है यहाँ से। फिर जिस तरह दंगा हुआ और दंगे में हमारे पूरे परिवार मारा गया, दस लोग, और पूरी सोसाइटी हमारा एक परिवार था। जाफरी साहब मारे गए, उन सत्तर लोगों को यहाँ जिंदा जला दिया, मार दिया। हम बहुत अमन सुकून और शांति से रहते थे ये इलाके के अंदर। किसी को हमने आज तक कोई परेशानी नहीं करी थी इस इलाके के अंदर। बहुत यानी सबसे मेल जोल था, भाईचारे से रहते थे। हम त्योहारों पे जाते थे, वो हमारे दोस्त थे, यहाँ पर सब आते थे। क्या मालूम क्या ये कौन सा जहर घोला BJP ने, आरएसएस ने, बजरंग दल ने कौन सा जहर घोला जिससे कि ये बहुत बड़ी खाई हो गई।
तो यही घर है एहसान जाफरी साहब का जो यहाँ पर सबने पनाह ली थी?
हाँ, यही घर है। वो इसके लिए कि एहसान जाफरी जो थे वो एक्स एमपी थे, कांग्रेस के बड़े नेता थे। उस जमाने के अंदर जब पूरे हिंदुस्तान के अंदर कांग्रेस हारी थी और एहसान जाफरी अहमदाबाद से जीते थे।
अभी भी अगर आप देख सकते हैं कि तबाही का मंजर जो यहाँ पर हुआ था, आगजनी के जो जले हुए जो चीज़ें हैं, अभी भी आपको देखिए दीवार पर जो दिख सकता है साफ तौर पर। और अभी ये पूरी जगह है पूरी खंडर में तब्दील हो चुकी है। इम्तियाज भाई, आपका कौन सा घर है?
मेरा मकान बंगला नंबर अट्ठारह है। देखो अभी भी काली पेन से लिखा हुआ है, देखो आपको दिख जाएगा। उन्नीस नंबर जाफरी साहब का मकान है, सत्रह नंबर, सोलह नंबर, पंद्रह नंबर, इस तरीके के ये जो आप लोकेशन देखते हो कितनी अच्छी जगह है। आज अब मैं वो छोटे से किराए के मकान में रह रहा हूँ, बीस साल से यहाँ के लोग किराया भर रहे सब। आज खुद के बड़े मकान हो, हो, होने के बावजूद पचास पचास लाख, एक एक करोड़ की कीमत वाले मकान है ये। अगर आज ये मकान एस जी हाईवे है या लो गार्डन है या जुहापुरा है जो कि यहाँ का बहुत मुस्लिम इलाका बहुत बड़ा है, और आज सिटी का माहौल है कि बीस पच्चीस लाख का नॉर्मली फ्लैट मिलता है, तो ये तो टेन बंगलोज है, तो इसकी क्या वैल्यू होनी चाहिए? आज कोई वैल्यू नहीं, आज खंडर पड़ के टूटा हुआ है, जा रहा है। और को ना तो यहाँ की सरकार BJP ने कुछ ध्यान दिया, ना कांग्रेस ने कुछ ध्यान दिया। यहाँ पर कांग्रेस जब 2004 से 2014 में फुल फ्रेश में आई थी, कांग्रेस चाहती तो काफ़ी चीज़ें हो सकती थी, कांग्रेस ने चाहा नहीं, कांग्रेस ने हमको पीछे किया है, कांग्रेस ने पछात बनाया है। जबकि हमारी जो आप आज़ादी के टाइम से देखो कि किस तरह से हमने मेहनत की है मुस्लिमों ने। मैं मैं कोई कौम के ऊपर आक्षेप नहीं लगाता हूँ, सब कौम भाईचारे के साथ यहाँ पर रहती थी और ये सब बड़ी बहुत बड़ी then है तो कांग्रेस की है।
आप इस पूरे घटना के सबसे इम्पोर्टेंट विटनेस हैं।
जी हाँ, मैं सबसे पूरे घटना का मेन इम्पोर्टेंट विटनेस हूँ, जिसमें मैंने जाफरी साहब के सारी चीज़ें मैं यहाँ पर खड़ा था, जिन नेताओं को उन्होंने फ़ोन किया, पुलिस के आला अफसरों को फ़ोन किया, छेले यहाँ तक के सीएम तक को फ़ोन किया था और कोई मदद नहीं आई थी। मदद की जगह अपशब्द किए गए थे, वो कोर्ट में भी, मेरी जुबानी में भी है, एसआईटी में भी है, हर चीज़ में मेरा है।
Imtiaz भाई, अब इस पूरे घटना को गुजरे हुए 20 साल हो गए हैं, अब आप चुनाव लड़ रहे हैं, चुनाव लड़ने का मकसद क्या होगा? Gulberg सोसाइटी ये जो है फिलहाल मैं देख रहा हूँ पूरी तरीके से खंडर में तब्दील हो गई है, तो मेन आपका मुद्दा क्या होगा चुनाव में?
चुनाव में लड़ने का मुद्दा ये होगा कि 2019 का भी सांसद का भी इलेक्शन आया था, उसमें मैं खेड़ा जिला से भी मैंने इंडिपेंडेंट लड़ा था, तो करीबन सात आठ हज़ार वोट आए थे। यानी अपने को लोग जानते हैं, तो हम ये चाहते हैं कि आप हमको एक मौका दो, बापू नगर की जनता मुझे एक मौका दे कि एक एमएलए बन के जो हमारी बात को नहीं रखी जाती है, जिस तरह से यहाँ की संसद के अंदर विधानसभा में जो एमएलए थे यहाँ पे काफ़ी काफ़ी एमएलए थे कांग्रेस के करीबन, तो वो बात को बहुत अच्छी तरह से रख सकते थे, उन्होंने कोई सपोर्ट नहीं किया। मुस्लिम एमएलए थे, जबकि सबसे बड़े इनके प्रभारी अहमद पटेल साहब थे, अहमद पटेल ने भी कुछ ध्यान नहीं दिया। अगर ध्यान दिया होता कांग्रेसियों ने, अगर जाफरी साहब के लिए ध्यान दिया होता, मुस्लिम पत्ते ध्यान दिया होता, क्योंकि BJP बोलती है कांग्रेस जो है, मुस्लिम जो है वो कांग्रेसी है, और कांग्रेस बोलते हैं मुस्लिम हमारे साथ नहीं है, यानी हमको बिल्कुल अलग ही कर दिया जाता है, पछात कर दिया जाता है, अभी पिछड़ा वर्ग, यानी हमारा यूज किया जाता है।
गुल, गुल, गुलबर्ग सोसाइटी के लिए क्या, क्योंकि अब देखिए बीस, बीस साल हो गए, ये जगह अभी भी ऐसी की ऐसी है, इस, इस जगह के लिए आप क्या सोच रहे
इस जगह के लिए मैं ये सोचता हूँ कि हमने काफ़ी लोगों को, काफ़ी बिल्डर थे हमारे जानने वाले, उनको भी हमने बताया कि भाई 20 साल हो गए आज, आज इसको अपने एक साथ में मिल करके बेच डालते तो कई लोगों के मकान हो जाएंगे जिनके आज भाड़ा भर रहे हैं। आप भी समझ सकते हो, आप पूरी, पूरे इंडिया में फिरते हो, आज भाड़े की महंगाई क्या सिर पे बोल रही है, महंगाई इतना सारा बजट बढ़ता है, महंगाई हो गई है। तो मैं ये चाहता हूँ कि मैं अमुक जो बिल्डर है, अमुक जो पार्टी है, जैसे कि मैं एक नियत से, एक अच्छी सोच से, जैसे कि जो नई पार्टी आई थी 2020 के अंदर असेंबली छोटे इलेक्शन में कॉरपोरेशन के ओवैसी साहब आए थे, जिस तरह से उसमें मैंने काफ़ी मेहनत की, तो एक वो मुस्लिम की बात करते, पीछा पछत वर्ग की बात करते, जिस तरह संसद में वो मुद्दे उठाते, तो मैं वो सोच करके वो पार्टी में गया था और बहुत काफ़ी मेहनत करी। खेड़ा जिला मैंने जोड़ा, वहाँ के कॉरपोरेटर को मैं लेकर के आया, अपक्ष उम्मीदवार को एमआईएम में जोड़ा, जामनगर का मैंने जोड़ा, संगठन मंत्री रहा मैं उसमें। तो मैंने अभी फिलहाल इस्तीफा दे दिया, क्योंकि यहाँ के जो प्रमुख है साबिर भाई काबली वाला, वो उनको मैंने कई बार बोला, अभी भी मैंने एमआईएम से बापू नगर मांगी थी, ठासरा मांगी थी, खेड़ा जिला में ठासरा विधानसभा मांगी थी। छेले इन लोगों का वेजलपुर में कुछ चार पांच जन वो थे कि रेस के अंदर थे, जैनब शेख थी, सुहाना मंसूरी अभी इंडिपेंडेंट लड़ रही है, वो काफ़ी लोग थे। तो अब मैंने बोला कि सब आपको कंफ्यूजन होता है तो मुझे दे दो, मेरा चेहरा है एक, मैं विक्टिम हूँ।
तो आपको ना कांग्रेस से ना एमआईएम दोनों से उम्मीद कुछ नहीं है?
मेरे को ना किसी कोई से उम्मीद नहीं है, एमआईएम से भी कोई उम्मीद नहीं है, खाली ये एक बातें करते हैं, मेरे को तो ऐसा लगा।
लेकिन लेकिन इम्तियाज भाई, अभी आप जेडीयू पार्टी के तरफ से चुनाव लड़ रहे हैं बापूनगर से, जेडीयू का तो यहाँ पे वैसा कोई संगठन भी नहीं है, तो जेडीयू ही क्यों चुना आपने?
जेडीयू इसके लिए चुना कि मेरे काफ़ी जानने वाले मित्र है, दोस्त है, तो सभी पार्टी में वो लोग, जैसे कि सपा में है, दूसरी इंडिपेंडेंट जितनी भी एसडीपीआई है, बहुत सारी पार्टियां हैं, तो उनके अंदर अपना देश पार्टी है, विपक्ष है। तो मैंने बोला कई बार मैं 19 में अपक्ष में से लड़ा था, तो अपक्ष में से कोई सिंबल क्या है कि अपने को नहीं, वो लोग चूज करते कि भाई तीन सिंबल है, उसमें से आप चूज करो कि कौन सा लेना है कौन सा नहीं। तो ये कि सिंबल है, मैंडेट वाली पार्टी है, भले नेशनलाइज नहीं है पर एक मैंडेट तो है, तो मैंडेट के हिसाब से। और फिर नीतीश कुमार वहाँ सरकार चला रहे।
कैसे देख रहे हो इस बार का चुनाव?
इस बार का चुनाव में चार पांखिया जंग है ये तो पूरी, क्योंकि इसके अंदर कांग्रेस है, बीजेपी है, आम आदमी पार्टी है, एमआईएम है।
नीतीश कुमार तो जेडीयू के हेड है, तो क्या नीतीश कुमार अब 2024 में पीएम पद के लिए दावेदारी बीजेपी के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के अगेंस्ट? उसके बारे में
नहीं कर सकते हैं। वो बीजेपी बीजेपी जो है वो उनकी जो आरएसएस जो है, स्वयं सेवक संघ, लोगों को पता होगी अमुक लोगों को, स्वयं सेवक संघ आरएसएस की सौ साल की मेहनत है, सौ साल की इनकी मेहनत है। ब्रिटिश सरकार के टाइम से ये लोग मेहनत कर रहे हैं, अब जाके इनको इनका फल इन्होंने हाथ में लिया है, अब ये किसी को जल्दी आने नहीं देंगे।
तो ये थे इम्तियाज पठान। साफ तौर पे आपने सुना कि ये गुलबर्ग सोसाइटी में जो पूरा हत्याकांड हुआ उसके सबसे प्रमुख गवाह भी है, ये विक्टिम भी है, इनके परिवार से काफी लोग मर भी गए। अब ये चुनाव में आए हैं, चुनाव लड़ रहे हैं और इनकी एक ही सबसे इंपॉर्टेंट मोटिव रहेगा कि कुछ वो गुलबर्ग सोसाइटी के लिए करे और अपनी कम्युनिटी के लिए। कैमरा पर्सन साजिद आलम के साथ सौरभ वक्तानिया, अहमदाबाद, Aaj Tak.